बचपन में मेरा सबसे पसंदीदा स्थान पिंजुक्षन था। वहां की रेलवे पट्री के पास खेलने का समय होता था। हर दिन हम दोस्त वहां मिलकर खेलते थे। चारों और ट्रेनों की दहाड बसी रहती थी पर हमारे लिए वहां खेलना सब कुछ था। एक दिन हमने का नहीं यह ठीक नहीं होगा। मेरे दोस्तों ने कहा तो क्यों रहा है हमें पार करना है। मुझे भी अच्छा लगा इसलिए मैंने भी हां कह दी। हमने धीरे धीरे पट्री को पार किया। पहले दोस्त आगे चले फिर मैं तभी एक तेज धड़ा-धड आवाज सुनाई दी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो एक तेज रफ्तार वाली ट्रेन हमारी ओर आ रही थी। मैं भागने की कोशिश करने लगा पर मेरी टांग पट्री में फंस गई। दोस्तों ने मेरी मदद के लिए हाथ बढ़ाया पर मैं नहीं निकल पा रहा था। मेरे दिल की ध मैं इतना डर से भरा हूँ। ट्रेन रुक गई मेरे दोस्तों ने मुझे बाहर निकाला। मैंने उन्हें धन्यवात कहा। वहीं खड़े होकर मैंने सोचा दर को पार करना होता है। दर वहां होता है पर मैंने उससे नहीं हारा। उस दिन से मैंने अपने डर को मात दिया। इंजुक्षन के पास जाना मेरी जिन्दगी का सबसे बड़ा सबक था। मैंने सीखा कि हर मुश्किल को पार किया जा सकता है। बस अपने आप पर विश्वास हो।